अलवरगेट थान अंतरकत मेयो लिंक रोड पर रहने वाली 84 वर्षिय बुजर्ग महिला को चाकू की नौक पर नकाब पोश बदमाश ने लूटा गर में रखे 35,000 रुपे लेकर हुआ फरार, स्पी के निर्देश पर पुलिस टीमों का गठन, आरोपी के गिरिवा तक जलत पहुंचेंगे पुलिस के हाथ अजमेर के अलवरगे ठान अंतरकत बीती रात मेयो लिंक रोड पर रहने वाली एक बुजर्ग महिला को नकाब पोश बदमाश द्वारा बंधक बना कर लूटने की वारदात सामने आई है नकाब पोश बदमाश घर में गुसा और चाकू की नौक पर बुजर्ग महिला के हाथ और मुह उसी के कपड़े से बांध कर घर में मकान की रिपेरिंग के लिए बैंक से निकलवाई गई 35,000 रुपे की नगदी लूट कर फरार हो गया काफे देर बाद बुजर्ग महिला ने जैसे तेसे अपने हाथ और मुह से कपड़ा अठाया और अलवरगीट थाना पुलिस को गटना की सूचना दी बुजर्ग महिला मीरा कश्षप ने घटना की जानकारी देते हुए बताया कि वह SBI दिली ब्रांच से रिटायर हुई है करिब 2006 से अजमेर में ही रह रही है उनके साथ ही उनकी छोटी बेहन भी घर में रहती है लेकिन वह बीमार होने के चलते बेड रेस्ट पर है बीदिरात रात लगभग 9 के आसपास मुह पर कपड़ बांदे एक बदमाश घर में गुसा और गेट खटकटाने लगा वे बारा ही तो बदमाश ने परिचित की जानकारी लेने का जासा देकर गेट खुलवा लिया और अंदर गुसाया और चाकू की नौक पर घर में रख थे 35,000 रुपे लेकर भाग गया सूचना मिलने पर अलवरगेट थाना पुलिस मौके पर पहुंची और गटना इससल का मौका मुहायना किया पीडित महिला की शिकायत पर पुलिस ने रिपोर्ट दर्च कर मामले की जान शुरू कर दी है वह बुजुर्ग महिला से हुई ल पांशु जांगीर मामले में लगातार मोनिटरिंग कर रहे हैं शुकरवार सुबह साइबर सैल की टीम ने भी गटना इस्तल पर पहुंच कर महिला से मामले की जानका रिलीज के साथ ही टीम के द्वारा गटना इस्तल के आसपास लगे सीसी टीवी कैमरों को भी खंगाला ज हुआ है मैं ना इस यह पर कप्रा पहना हुआ है मुह सफीद चदर साटा धका हुआ हुआ था आते ही मेरे को अगला कर चाकू दिखाने लग गया उस से मैं लड़ी हूँ ऐसी बात नहीं है फिर मैं गिर गई बठका बठका पानी में गिले कब मेरे को कमरे में ले गया हात आना हम पेगा मूपैलिया लिगा केना हम वेल्मारी में हमाओन देनने हाथ ल मगातिगा ह नदिंग नीımिंग। कितना कुछ ड अपया ले गया रोपितना को पैंटिस अजार थे। रिपेर वगर करवानी थी ने इसलिए निकलवाई थे